साथियों, किसी भी ससक्त रास्ट के लिए भविश्वें सुरक्षा के माइने क्या होगे? Space Technology इसका एक बहुत बड़ा उधारन है. मुझे बताया गया है कि तीनों सेना और द्वारा इस छेत्र में विभिन्न चुनोतियों की समिश्वा की गई है, पहचान की गई है, हमें इनके समाधान के लिए ये तेजी से काम करना होगा, Mission Defense Space देश के प्राइवेट सेक्टर को भी अपने सामर्थ दिखाने का आउसर देगा, Space में बविश की संभावनाओं को देखते भी है, भारत को अपनी इस तैयारी को और बढ़ाना होगा, हमारी Defense Forces को नए इनोवेटिव सल्यूशन्स खोजने होंगे, Space में भारत की शक्ती सिमित न रहे, और इसका लाब भी केवल भारत के लोगों तक ही सिमित न हो, ये हमारा Mission भी है, हमारा Vision भी है, Space Technology भारत की उदार सोच वाली Space डिप्लोमसी की नई परिभाशा को गड़ रही है, नई संभावनाओं को जन्म दे रही है, इसका लाब कई अफरिकन देशों को, कई अन्य छोटे देशों को हो रहा है, ऐसे साट से जादा विकासिल देश हैं, जिनके साथ भारत अपनी Space Science को साजा कर रहा है, साउथ एश्या सेटेलाइट इसका एक प्रभावी उदारर है, अगले साल तक आश्यान के दस देशों को भी भारत के सेटेलाइट डेटा तक रियल टाइम एक्सेस मिलेगा, यहां तक की यूरोप और अमेरिका जैसे विक्सी देश भी हमारे सेटेलाइट डेटा का उप्योग कर रहे हैं, इस सब के साथ ही एक ऐसा छेत्र है, जिसमें समुद्री वियापार से जुड़ी अपार सम्भावनाए हैं, इसके जरिये हमारे मच्छवारों के लिए बहतर आएं, और बहतर सुरुच्षा के लिए रियल टाइम सुचनाएं मिल रही हैं, हम जानते हैं कि स्पेस से जुड़ी इन सम्भावनाओं को अनंत आकाज जैसे सपने देखने वाले मेरे देश के युवार साकार करेंगे, समय सिमा में साकार करेंगे और अधिक गुनवत्ता के साथ साकार करेंगे, पविश्को घंडे वाले युवार स्पेस टेकनोलोजी को नई उंचाई तक ले जाएंगे, इसलिए ये विशाय डिफेंस एक्सपो की एक महत्वपुन प्राथ्पिक्ता है, गुजरात की इस धर्ती से, दक्तर विक्रम साराभाई जैसे विज्ञानी की प्रेणा और गवरों भी जुड़ा हुआ है, वो प्रेणा हमारे संकल्पों को नई उर्जा देगी,